Ball tampering मामले में आज बड़ा फैसला लिया जा सकता है। खबरों की माने तो ऑस्ट्रेलियाई टीम के Head Coach Darren Lehmann अपने पद से इस्तीफा दे सकते हैं, जबकि ऑस्ट्रेलियाई कप्तान Steve Smith और डेविड वार्नर पर बारह बारह महीने का बैन लग सकता है। अंग्रेजी अखबार दी टेलीग्राफ की रिपोर्ट के अनुसार आज शाम तक ऑस्ट्रेलियाई टीम के Head Coach Darren Lehmann अपने कोच के पद से अपना इस्तीफा दे सकते हैं। बता दें, अगर ऐसा होता है तो उनकी जगह पूर्व ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज और वेस्टर्न Australia के Head Coach जस्टिन लैंगर को ऑस्ट्रेलियाई टीम का नया कोच नियुक्त किया जा सकता है। इस बारे में Cricket ऑस्ट्रेलिया के सूत्रों ने कहा, लेहमन तुरंत प्रभाव से अपना इस्तीफा दे सकते हैं, जिस वजह से खुद ऑस्ट्रेलिया Cricket के प्रमुख जेम्स सदरलैंड दक्षिण अफ्रीका पहुंच रहे हैं। बता दें, आई सी सी की तरफ से इस मामले में ऑस्ट्रेलियाई कप्तान Steve Smith पर मैच फीस के सौ प्रतिशत जुर्माने के साथ एक टेस्ट मैच का बैन लगाया गया है, जबकि कैमरन बेनक्रॉफ्ट को पचहत्तर फीसदी मैच फीस के साथ तीन डिमेरिट पॉइंट्स मिले थे। जबकि Cricket ऑस्ट्रेलिया ने साउथ अफ्रीका के खिलाफ जारी तीसरे टेस्ट मैच के लिए स्मिथ और वार्नर को कप्तानी और उप कप्तानी से हटा दिया था। लेकिन अब दी टेलीग्राफ की खबर के मुताबिक इस मामले को बढ़ता देख Cricket ऑस्ट्रेलिया इन दोनों खिलाड़ी पर बारह बारह महीने का बैन लगा सकता है। N M F news की रिपोर्ट।